So our next topic is electric potential due to a continuous charge distribution. लेकिन इससे पहले जो अभी हमने प्रीवियस क्लास के अंदर देखा था कि कोई electric electric potential due to the electric dipole at any random point, ठीक है, उसका फाइनल फॉर्मूला क्या आया था? ये इसके कारण किसी पी पॉइंट आर डिस्टेंस पर एंगल थीटा पर ये ए, ये B, minus Q plus Q, इसके कारण what was the electric potential at point P? Quickly everyone.
Kp cos theta by R.
KP cos theta by R square. Very good. So हमें ये मिला था। अब ध्यान से देखिए, इसका स्पेशल केस देख लीजिए और फिर इसको करते हैं। स्पेशल केस, स्पेशल केसेस, तो इसके अंदर केस वन, अगर मैं बोल दूं theta is equal to zero degree, that means what? ये जो आर वाली लाइन है वो किसके अलोंग हो जाएगी? ए बी के अलोंग। तो क्या ये वो वाला केस हो गया? Electric potential at a point P along its axial point, ये टू ए डिस्टेंस, ये ओ और सेंटर से आर डिस्टेंस। तो क्लियरली यहाँ थीटा जीरो हो गया। थीटा जीरो होते ही वैल्यू सब्सटीट्यूट करो, क्या हो गया? K P cos zero upon R square, K P upon R square. क्या यही आ रहा था क्या? यस और नो? हाँ ना बोलो।
Yes, sir.
यस। केस टू, अगर मैं 180 डिग्री कर दूं तो 180 डिग्री में क्या हो जाएगा? ये पॉइंट, ये माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ था, तो ये पॉइंट पी इधर की तरफ लाई कर रहा होगा, तो फाइनल इसमें क्या आ जाएगा? थीटा 180 का मतलब cos theta is equal to cos 180, और कॉस 180 कितना होता है? माइनस वन। तो फाइनल आंसर क्या आ जाएगा? Minus K P upon R square. ये भी क्या लाएगा? एक्सियल वाला ही, बस ये इधर की तरफ था प्लस की तरफ तो प्लस पॉइंट आया, ये माइनस के पास में तो माइनस वाला पॉइंट माइनस आ गया। ठीक, अगर मैं बोल दूं case three, theta is equal to 90 degree, means what? ये थीटा 90 कब बनेगा? जब ये ऐसे हो जाए। ऐसे होने का मतलब ये माइनस क्यू, ये plus Q, point A point B, ये सेंटर ओ, और ये ओ से ये, ये हो गया 90 डिग्री पर। ठीक है, ये पॉइंट पी आर डिस्टेंस, तो थीटा कितना हो गया? 90। थीटा 90 पुट करो इस फॉर्मूले में, क्या आ रहा है? Theta 90, this implies से, this implies that cos theta कितना हो गया? कॉस 90। कॉस 90 कितना होता है? 0। कॉस 90 0।
तो वीपी कितना हो गया? K P zero upon R square zero. ध्यान से देखो ये कौन सा वाला फॉर्मेट बन रहा है, टेल मी कौन सा ये?
Equatorial.
Equatorial axis.
Equatorial, Equatorial axis. So हमने ये प्रूव कर रखा है कि the electric potential on equatorial axis always zero होता है। देखो आ रहा है, तो हमारे पास this is the most general formula, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट हम करते हैं electric potential due to a continuous charge distribution. आपको ध्यान हो तो कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में मैंने जिस टाइम पे फोर्स हमने पढ़ा था, इलेक्ट्रिक फोर्सेस, गॉसेस लॉ, उससे ठीक पहले ये वाली चीजें पढ़ी थी और हमने देखा था उसके अंदर कि वो रैंडम कुछ सरफेस ली थी, उसके कारण कहीं पे आर डिस्टेंस पर तो हमने बहुत सारे इसको रैंडम रैंडम एलिमेंटल पार्ट्स में इसको ब्रेक कर लिया था और इसी तरह से इसमें से एक डीएस एलिमेंट मानते हुए इसमें डी क्यू चार्ज एज्यूम किया था, डी क्यू चार्ज से आर डिस्टेंस पर एक plus Q naught test charge assume किया था और यहाँ पे फोर्स निकाला था के क्यू वन यानी कि K Q naught D Q upon R square. फिर ये डी एफ निकलता था टोटल फोर्स निकालने के लिए, इंटीग्रेशन ऑफ डी एफ कर देते थे, के बाहर आ जाता था Q naught D Q upon R square, Q naught भी कांस्टेंट है, ये भी बाहर रहता है, तो ये one upon R square D Q, ये इस तरह का कुछ हमारा कॉन्सेप्ट रहता था। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी वही लगेगा, इस चीज को आप थोड़ा सा देखिएगा कैसे करेंगे। तो इसके अंदर हम इसमें, अ, कोई डेरिवेशन वगैरह कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली आपको, अ, याद रखना है, जैसा ये वाला होता है ठीक वैसे ही। कैपिटल क्यू पॉइंट चार्ज के कारण आर डिस्टेंस पर, स्मॉल आर डिस्टेंस पर कितना निकला था, VP is equals to K Q by R. जब हमने बहुत सारे चार्ज सिस्टम लिए थे Q one, Q two, Q three, और उसको अगर कोऑर्डिनेट सिस्टम में लेकर के पोजीशन वेक्टर्स की टर्म्स में बात की जाए तो ये पी था, ये ओ था, इसको मैंने आर वेक्-, आर वेक्टर बोला था, इसको R one vector, capital R one, capital R two ये बोला था। क्यू वन की ये डिस्टेंस स्मॉल आर वन बोली गई, क्यू टू की डिस्टेंस are to बोली गई। तो हमने बोला था इंडिविजुअल एक किसी चार्ज के कारण मान लीजिए वी वन, तो हमने बोला था K Q one upon R one, और इस आर वन को लिख दिया था वेक्टर फॉर्म में K Q one upon R vector minus R one vector, capital R vector minus R one vector. और इन जनरल, इन जनरल हमने लिखा था साहब वी टोटल, जो वी टोटल होता है वो कितना आ गया था, K Q I upon capital sigma Q I upon R vector minus R I. ये जो वी टोटल है ये कौन सा वाला है? डिस्क्रीट, ये कंटिन्यूअस नहीं है। क्यों है डिस्क्रीट? क्योंकि हमने जो ये चार्जेस अज्यूम कर रखे हैं, ये जो चार्जेस हमने अज्यूम कर रखे हैं वो कहाँ कहाँ पे फैले हुए हैं? अलग-अलग लोकेशंस पर, कंटिन्यूअस नहीं है। लेकिन अगर हम बोलें कि कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन एक के बाद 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 एक, तो उसके अंदर क्या लग जाता है? यही साइन जो सिग्मा होता है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है? किसके अंदर कन्वर्ट हो जाता है? इंटीग्रेशन साइन में, ठीक है।
Integration.
तो इसी को कंटिन्यूअस के लिए मैं कैसे लिख दूं? V total continuous, V total continuous K D Q. अच्छा, अब इंटीग्रेशन देंगे तो किसी ना किसी के रेस्पेक्ट में होता है, तो यही क्यू क्या हो जाता है? डी क्यू, और अपॉन क्या हो जाएगा? आर माइनस आर आई, ठीक है। तो ये इसका हमारे पास क्या हो जाता है साहब? जर्नल एक्सप्रेशन हो जाता है। के क्या है यहाँ पे? One upon four pi epsilon naught, K is where. तो ये इस तरीके से कुछ आता है। बुक्स में ये वाला डायरेक्ट लिखते हैं कि since we know that the Electric Potential due to the total charge distribution, continuous charge distribution is given by V dq upon R minus Ri. अब इसको हम कर रहे हैं कि सिंस अलग-अलग टाइप के लिए, फर्स्ट तो V total, V हम डायरेक्ट लिख दें, V continuous charge distribution किसके कारण? वॉल्यूम के कारण, है ना। तो वॉल्यूम के कारण हमें लिखना है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? के वॉल्यूम, आप लोग क्लोज लगाएँ ना लगाएँ, यहाँ वॉल्यूम लिख दिया तो कहानी खत्म। Volume D Q upon R minus R I. अच्छा, सिंस वॉल्यूम के रेस्पेक्ट में वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी क्या होती है? रो। अगर डी क्यू चार्ज, वही रैंडम वाला portion, D Q charge dV volume के अंदर सिचुएटेड हो, ये वॉल्यूम कितना दे दिया? डीवी। तो यहाँ पे डी क्यू और रो और इनमें क्या रिलेशन होता है? D Q upon dV. What is rho? Volume charge density. What is rho? Volume charge density. तीन टाइप की चार्ज डेंसिटी होती है, तीनों टाइप की चार्ज डेंसिटी के लिए हम कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए Electric Potential फाइंड करेंगे। तो एक वॉल्यूम के लिए, एक सरफेस एरिया वाले के लिए, एक लीनियर के लिए। तो यहाँ से हम डी क्यू की वैल्यू सब्सटीट्यूट करते जाएँगे इसमें। तो डी क्यू क्या हो गया? रो डीवी। बस, तो यहीं पे मैं सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ ताकि एक एक लाइन के अंदर ही हमारे आंसर बने रहे। वॉल्यूम डी क्यू की जगह rho dV upon R minus R I vector.
ठीक है, ये इक्वेशन वन, ये इक्वेशन टू। अब इस इक्वेशन टू को ही हम तीन पार्ट्स में ब्रेक कर रहे हैं। ये वी कंटिन्यूअस जो टोटल लिखा हुआ था, इस टोटल का one of the part V volume wise निकाल लिया। अब एक पार्ट कैसा निकालना है, क्योंकि जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है किसी पॉइंट पर, वो हो सकता है कुछ पार्ट वॉल्यूम वाइज डिस्ट्रीब्यूट हुआ हो, कुछ एरिया वाइज डिस्ट्रीब्यूट हुआ हो, कुछ लेंथ वाइज या लीनियरली डिस्ट्रीब्यूट हुआ हो। तो हम क्या बोल रहे हैं साहब, वॉल्यूम वाइज हमने निकाल लिया। सेकंड, इसी तरह से जो Electric Potential है ड्यू टू सरफेस एरिया, वो कैसे लिख देंगे? मेन एक्सप्रेशन तो यही रहेगा के डी क्यू, लेकिन यहाँ पे क्या लगा देंगे, एस। चाहो तो क्लोज सरफेस एरिया के लिए एस लगा दिया, D Q upon R minus R I. देखिए ये जनरल एक्सप्रेशन है, इसके नीचे जो लगा रहे हैं उससे हमें पता चल रहा है कि हम किसका काम कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे सरफेस के लिए सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होती है, sigma. Sigma is what, surface charge density. Surface charge density क्या होती है, चार्ज अपॉन एरिया। तो ये डी क्यू चार्ज कितने एरिया में हम मान सकते हैं, स्मॉल एरिया डीएस में। तो क्या लिखूँगा, डी क्यू अपॉन डीएस। तो यहाँ से डी क्यू की वैल्यू क्या सब्सटीट्यूट कर दूँ, सिग्मा डीएस। तो आप ध्यान से देखो, बस मैं कॉन्टिन्यूस की जगह वॉल्यूम लगा रहा हूँ, डी क्यू की value in terms of volume लिख रहा हूँ, रो डीवी। कंटिन्यूस की जगह सरफेस कंटिन्यूस लगा दिया, डी क्यू की जगह क्या लिख दिया, sigma DV, sigma DS, sigma DS. और बस हमारा ये बन गया एक्सप्रेशन किसके टर्म्स में, सरफेस एरिया के टर्म्स में। तो ये कितना हो गया, के in terms of surface area sigma ds upon R minus R I. ये हमने दे दी साहब इसको इक्वेशन नंबर फोर्थ। थर्ड और फोर्थ टू पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं इक्वेशन टू के। इक्वेशन टू को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करके लिख सकते हैं, एक वॉल्यूम वाइज, एक सरफेस एरिया वाइज और एक लीनियर वाइज। तो अब अगर लीनियर वाइज लिखें हम तो थर्ड पार्ट में इसको कैसे ब्रेक करेंगे, वी लीनियर, तो वी एल लिख दूँ मैं, या चाहो तो लीनियर एल आई एन लिख दो, के यहाँ पे linear D Q upon R minus R I. अगर यहाँ तक समझ में आया तो मुझे बता सकते हो यहाँ पे क्या आएगा expression, everyone what should be the expression in front of it.
जल्दी से। डी क्यू को ही तो रिप्लेस करना है यार, क्या लिखूं? अबे भोट दिमागों,
Sigma ds.
लीनियर डी क्यू की जगह लैम्डा डीएल। अरे भाई अब तो याद कर लो, कुछ चीजें ऐसी होनी चाहिए जो मतलब बस नींदों में भी पता हो। रो होता है D Q by D V, sigma होता है D Q by D S और लैम्डा होता है डी क्यू बाई डी एल। यहां से डी क्यू निकलता है रो डी वी, ये वॉल्यूम की टर्म्स में जब वॉल्यूम वाला काम कर रहे हो तो यहां से D sigma D S और यहां से डी क्यू निकलता है लैम्डा डी एल।
Surface charge density है sir.
तो बस जहां जहां डी क्यू था वहां मैंने बस वॉल्यूम था तो रो डी वी रख दिया, सिग्मा था तो रो डी एस रख दिया, और जहां पे लैम्डा है तो लैम्डा डी एल रख दिया, बस कहानी खत्म। तो since lambda is equals to D Q by D L, what is lambda? Linear charge, Very good.
Linear charge density.
तो यहां से डी क्यू क्या बन गया? लैम्डा डी एल, और इसी को हमने कहा सब्स्टिट्यूट कर दिया इसमें इक्वेशन 5। इसका मतलब ये इक्वेशन 2 किसके सम के इक्वल होनी चाहिए? Equation 2 should be is equal to sum of equation 3 plus 4 plus 5। Equation 2 should be equal to equation 3 4 5। ये इन तीन पार्ट से मिलकर के बनी हुई है, तो इन तीनों को ऐड कर दूं मैं 3 4 5, वही क्या देगी? इक्वेशन 2 कंटिन्यूअस। तो अगर आपसे पूछे कोई कि भाई ओवरऑल बताओ, कुछ हिस्सा डिस्क्रीट है, कुछ हिस्सा कंटिन्यूअस है, और उस कंटिन्यूअस में भी कुछ हिस्सा वॉल्यूम वाइज डिवाइडेड है, कुछ हिस्सा सरफेस वाइज डिवाइडेड है और कुछ हिस्सा लीनियरली डिवाइडेड है, तो आप इसको वी टोटल कैसे लिखोगे? V total is equal to V discrete plus V continuous. V discrete तो आपको पता ही है ये रहा, तो आप इसको लिख दोगे K sigma Q I upon capital R minus R I vector. ये तो क्या डिस्क्रीट के लिए। और वी कंटिन्यूअस क्या लिखोगे? वी कंटिन्यूअस भी तीन पार्ट्स में मिलकर के बना है, V volume plus V surface plus V linear. तो इसके यहाँ पे आप ये तीनों इक्वेशंस के सम 3 4 5 इसमें आप लिख दोगे और ये आपके पास क्या आ जाएगा? We total. कितनों को समझ में आ गया ये पूरा वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब सॉरी, uh, कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन।